हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में कवर करेंगे बिहार में टीचर रिक्रूटमेंट और बिहार में दूसरी गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड न्यूज़ को। तो सबसे पहले आपके स्क्रीन पर यह है हिंदुस्तान अखबार पटना से जो प्रकाशित हुआ है, उसने ये छापा है कि फिर बदला तीस हज़ार शिक्षकों का नियोजन का शेड्यूल। इसको डेट्स को देखते हैं, उसके बाद फिर अगली खबर की तरफ चलेंगे। बाईस जुलाई से पच्चीस जुलाई के बीच नियोजन पत्र बांटे जाएंगे। ये छठे फेज में जिन लोगों ने अप्लाई किया था उनकी बात हो रही है। कई ज़िले के अंदर लॉकडाउन है और इस कारण से ऐसा इसमें लिखा हुआ है, अगर आप इसको पॉज करके पढ़ेंगे तो इसमें लिखा हुआ है कई ज़िले में लॉकडाउन चल रहा था जिस कारण से डेट्स को चेंज किया गया। बाईस से पच्चीस जुलाई जो होगी वो डेट होगी, उनको नियुक्ति पत्र मिल जाएगा, उनकी जॉब फाइनली हो जाएगी। छठे फेज़ वाली की बात हो रही है जिन लोगों ने दो हज़ार ग्यारह बारह में ऑलरेडी stet क्वालिफाई कर रखा है। चलते हैं अब दूसरी खबर की तरफ जो टीचर रिक्रूटमेंट से रिलेटेड नहीं है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसको कवर कर रहे हैं। इसके बाद फिर से लौटेंगे टीचर रिक्रूटमेंट वाली खबरों की तरफ। बीस हज़ार करोड़ जुटाने की है योजना, कोल इंडिया और आईडीबीआई बैंक में विनिवेश की तैयारी में सरकार। ठीक है, कोल इंडिया और आई देखिए आईडीबीआई बैंक बैंक कई बैंक ऐसे थे जिनके एनपीए बढ़ गया, कई बैंक ऐसे थे जो घाटे में चल रहे थे। आईडीबीआई बैंक में ऑलरेडी सरकार ने अपना शेयर 50 परसेंट के नीचे लेके जा चुकी है, वो ऑलरेडी प्राइवेट कंट्रोल में है। अगर आप इसको वेरीफाई करना चाहते हैं तो आप इकोनॉमिक्स टाइम या किसी भी पोर्टल जो इकोनॉमिक्स न्यूज़ को कवर करता है या आईडीबीआई के विकीपीडिया पेज पर ही चले जाएं, आपको पता लग जाएगा आईडीबीआई में सरकार का शेयर 50 परसेंट के नीचे जा चुका है, वो ऑलरेडी एक प्राइवेट कंट्रोल में है। बात होती कोल इंडिया की। कोल इंडिया एक ऐसी कंपनी है जो सरकार को हज़ारों करोड़ का मुनाफा देती है, लेकिन उसके बावजूद भी उसको विनिवेश करना ये सही कदम नहीं है। मैं आपको कोल इंडिया का अभी हाल का रिपोर्ट दिखाता हूँ। ये बिजनेस टुडे का आर्टिकल है, इसको आप गूगल करके आप निकाल सकते हैं। ये लिखता है कि कोल इंडिया, आप इसमें डेट भी देख सकते हैं इस जगह पर छब्बीस जून का डेट है। कोल इंडिया फाइनेंशियल ईयर देखिए दो हज़ार बीस का है। प्रॉफिट ड्रॉप्स 4.3 परसेंट, प्रॉफिट में चार चार पॉइंट तीन परसेंट की कमी है, वो चार परसेंट ऊपर नीचे वो चलता रहता है, पर उसके बावजूद भी सोलह हज़ार सात सौ चौदह करोड़ का सरकार को इसने फ़ायदा दिया कोल इंडिया कंपनी ने। इसके बावजूद भी इसका विनिवेश किया जा रहा है, इसको प्राइवेटाइज किया जा रहा है। इस तरह से प्राइवेटाइज करना दोनों कंपनियों का, आईडीबीआई का और कोल इंडिया का, दोनों का जो करंट स्टेटस है वो मैंने अपनी तरफ से एक्सप्लेन करने की कोशिश की। ये बहुत ही गलत कदम है इस तरह से, क्योंकि इस तरह से सरकारी नौकरियां भी ख़त्म हो जाएंगी और जो गरीब कैंडिडेट जो ये कोशिश में रहता है कि वो पढ़ाई में अच्छा करके एक दिन गवर्नमेंट जॉब लेगा, उनके लिए भी अपॉर्चुनिटी ख़त्म हो जाएगी। ये पूरा अप्रोच जो है, जो पॉलिसी है आज के टाइम पे, वो कैपिटलिज्म वाली है और जो बातें हैं नेताओं की वो सोशलिज्म वाली है। तो इस बात को समझना बहुत ज़रूरी है। और इस तरह की कैपिटलिज्म अप्रोच से, कैपिटलिस्टिक अप्रोच से अगर किसी का फ़ायदा हुआ है तो वो बाएं तरफ को हंस रहा है, आप देख सकते हैं अपने स्क्रीन पर। ठीक है, आम जनता का फ़ायदा तभी है जब देश की सरकारी कंपनियों का मुनाफा बढ़े और सरकार उस मुनाफे को आम जनता तक लेकर के जाए। पर कोल इंडिया जैसी सरकारी कंपनी जो हज़ारों करोड़ का मुनाफा देती है सरकार को, उसको प्राइवेट करना सही कदम नहीं है।
जिनका प्राइवेटाइजेशन पहले हो चुका, उनसे सीखने की ज़रूरत है कि उन लोगों ने कितना फ़ायदा दिया है। अगली खबर की तरफ चलते हैं। शिक्षकों को चावल वितरण में लगाने का विरोध, इसको आप पढ़ सकते हैं। अब जो टीचर्स हैं उनको और कई दूसरे कामों में लगाया जा रहा है कोरोना इशू के चलते। पंचायत स्तर पर जन वितरण प्रणाली के विक्रेताओं से सहा से कराया जाए यह काम। टीचर्स के भी कई एसोसिएशन है, उन्होंने भी मना कर दिया। सौ हेडमास्टरों का वेतन बंद। कई सारे स्कूल्स को पहले भी बात हो चुकी है, कई सारे स्कूल को अपग्रेड किया जा रहा था, उनको नाइन टेन की पढ़ाई के लिए तैयार किया जा रहा था। उसमें जो स्कूल को अपग्रेड किया गया, बिल्डिंग बनी, लैब बना, या जो भी सरकार ने इंफ्रा डेवलप किया वहाँ पर, उसमें भी बहुत लोगों ने फ़ायदा उठाया। और इस खबर को अगर आप पूरा पढ़ें तो ये वही वाला मामला है। स्मार्ट क्लास और रात्रि प्रहरी की व्यवस्था नहीं करने वाले ज़िले के सौ स्कूलों के हेडमास्टर का वेतन बंद कर दिया गया है। शुक्रवार को अपग्रेड स्कूल की व्यवस्था संबंधित रिपोर्ट की समीक्षा करते हुए डीईओ अब्दुल सलाम अंसारी ने यह निर्देश जारी किया। डीईओ ने कहा कि जब तक इन स्कूलों में व्यवस्था नहीं हो जाती है तब तक इन सभी सौ हेडमास्टरों का वेतन बंद रहेगा। लोकल लेवल पर जो चाहे हेडमास्टर था या कॉन्ट्रैक्टर था, उन लोगों के लिए एक अपॉर्चुनिटी होता है जब भी कोई सरकारी प्रोजेक्ट आता है। और इसी तरह की एक लापरवाही का नतीजा है जो सौ हेडमास्टरों का वेतन बंद हुआ है। आप लोकल लेवल पर पता कर सकते हैं अपने यहाँ पर कि कितना फ़ायदा इन लोगों ने उठाया है स्कूल को अपग्रेड करने के नाम पर। अगली खबर की तरफ चलते हैं। पटना मेट्रो के लिए भर्ती प्रक्रिया स्थगित हो गई है। बीच में जो हिस्सा लिखा हुआ है उसको पढ़ते हैं। पीएमआरसीएल ने अगले आदेश तक लगा दी है रोक। पीएमआरसीएल की बोर्ड बैठक बोर्ड बैठक की भी अंतिम समय पर हुई स्थगित। ठीक है, इसकी कई सारी भर्ती भर्ती आई थी, मेनली सब कॉन्ट्रैक्ट पोस्ट पर था, कॉन्ट्रैक्ट के ज़रिए ही था। काफ़ी सारे पोस्ट ऐसे थे जहां पर उन लोगों को ही जॉब का ऑफर था जो लोग पहले से जॉब कर चुके हैं या रिटायर हो चुके हैं। वो नोटिफिकेशन मैंने दिखाया भी था आज से काफ़ी पहले, तो उसकी जो होनी थी रिक्रूटमेंट उसको अभी के लिए होल्ड पर रखा गया है। Patna metro rail corporation limited ने तीस पदों को लेकर चल रही संविदा भर्ती प्रक्रिया को फिलहाल रोक दिया है। लॉकडाउन के कारण कारण बताया गया है। इन पदों के लिए विभाग द्वारा विज्ञापन प्रकाशित कराया गया था। कुल मिला के वही बातें हैं। तो इस तरह से और भी कोई अगर बिहार के अंदर कोई भी खबर आती है, एक और लास्ट खबर है, उसके बाद फिर वीडियो को बंद करते हैं। ये अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं, वन आरक्षी के पाँच सौ पदों पर बहाली को प्रक्रिया शुरू। विश्वविद्यालय अतिथि शिक्षकों ने कोर्ट जाने की दी धमकी। अभी विश्वविद्यालयों में जो लेक्चरर प्रोफेसर की जो रिक्रूटमेंट होनी है वो अभी आई नहीं है। जब आएगी तब आपको अपडेट करेंगे, पर आने से पहले ही वहाँ पर कोर्ट केस की धमकी शुरू हो गई है। अब वो आएगी या नहीं आएगी ये पता नहीं, पर कोर्ट केस की धमकी देने वाले पहले से बैठे हुए हैं। और वन आरक्षी के पाँच सौ पदों पर बहाली की प्रक्रिया शुरू, इसको अगर आप पढ़ें, जिसका जो मेन पॉइंट है उसको पढ़ते हैं, उसका वीडियो को बंद करते हैं।
परिषद ने पंद्रह दिन के अंदर बहाली का विज्ञापन जारी करने की तैयारी कर ली है। ये वाला पॉइंट देखिए जहां पर अभी मेरा कर्सर है। वनारक्षी के पदों पर करीब 19 महीने बाद बहाली होने जा रही है। पिछले साल जनवरी में 902 पदों पर बहाली हुई थी। पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग ने वेतनमान में वनारक्षी के करीब 500 पदों पर बहाली करने के लिए केंद्रीय चयन परिषद को प्रस्ताव भेजा था। ठीक है, तो इसकी अभी भी नोटिफिकेशन नहीं आई है, पंद्रह दिन के बाद आएगी। जब आएगी तो आपको ज़रूर अपडेट करेंगे, पर अभी के लिए बस इतनी ही खबरें थीं टीचर रिक्रूटमेंट से रिलेटेड और दूसरी जॉब से रिलेटेड। बाकी बिहार के अंदर कोई भी जॉब आती, गवर्नमेंट जॉब की न्यूज़ आती है या Bihar STET या टीचर रिक्रूटमेंट से कोई खबर आती है तो चैनल पर अपडेट हो जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thank you.